हेलो दोस्तों, मैंने अभी लेके आया oppo a3s और ये फ़ोन half short है। यहाँ बैटरी कनेक्टर में देख लो, इसका लगभग रेटिंग आ रहा है 481। ठीक है, आपका मीटर में अगर 381, 281, 581 आता है तो same to same half short ही है। ठीक है, इससे कुछ मतलब नहीं है। half short मतलब मोबाइल के अंदर में कहीं ना कहीं पे फुल शॉर्ट होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा होता है। ठीक है, नेटवर्क आईसी का यहाँ पे भी half short दिखाई दे रहा है 234। पावर आईसी का आसपास में जो भी कैपेसिटर लगा है इसमें भी सेम टू सेम शॉर्ट आ रहा है 234। ठीक है, इस तरह का शॉर्टिंग आ रहा है। तो मैंने इसका सारे टीना निकल दिया। लास्ट में मैंने लाइट आईसी का जो टीना होता है इसको निकल के जब मैंने देखा तो लाइट का जो कैपेसिटर है ये पूरी तरह से जल गया। ठीक है, यहाँ पे देखो आप, आपको दिखाई दिया होगा शायद, ये जो कैपेसिटर है ये पूरी तरह से जल गया है। ये कैपेसिटर जल गया मतलब इसका साथ में कॉइल भी ख़राब हो गया। ठीक है, तो अभी हम लोग को क्या करना पड़ेगा, दोनों एक साथ में चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज करने से पहले एक, एक बार आप लोगों को चेक करके दिखाएगा। यहाँ पे देखो फुल शॉर्ट कैपेसिटर जो है ये शॉर्ट हो गया। ठीक है, और बैटरी बिल्कुल ज़ीरो है क्योंकि ये शॉर्ट हो गया और बहुत ज़्यादा हीट हो गया था। कस्टमर का कहना है बहुत ज़्यादा हीट हो गया था। ये दोनों को हम लोग चेंज करेंगे अभी। ठीक है, सॉरी कैपेसिटर और कॉयल को तो किसी भी पुराना मदरबोर्ड से हम लोग लगा देंगे। सिर्फ कैपेसिटर सेम टू सेम होना चाहिए और कॉयल थोड़ा सा अगर इधर उधर भी होगा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों लाइट कॉयल और लाइट कैपेसिटर अगर ख़राब हो जाता है तो ख़राब होने से पहले मोबाइल बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। ठीक है, तो एक बार कस्टमर को पूछ लिया करो जब भी मोबाइल आपके पास में आए कि भैया ये बंद होने से पहले मोबाइल गर्म वगैरह हुआ था क्या नहीं। अगर कस्टमर बोल दे कि भैया बंद होने से पहले मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था, तो आप लोग डायरेक्ट समझ जाना कि इसका लाइट एरिया में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो फिर उस हिसाब से काम कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों देखो यहाँ पे मैंने एक ठो लिया है नोट फोर का मदरबोर्ड, वहाँ से अभी उठाएगा कैपेसिटर को, और एक ठो लिया मैंने चाइनीज़ बोर्ड, यहाँ से उठाएगा कॉयल को। ठीक है, तो दोनों चीज़ को मैंने उठा लिया। अभी बैठाएगा oppo a3s में कॉयल और कैपेसिटर को मैंने बैठा दिया, ये दोनों को चेंज कर दिया। तो अब चेक करते देखते पहले तो शॉर्ट था, half short, capacitor full short. तो सबसे पहले कैपेसिटर चेक करेंगे, देखते हैं। यहाँ पे तो शॉर्टेज अभी नहीं है, पहले यहाँ पे फुल शॉर्ट था। ठीक है दोस्तों, तो अब चेक करना है नेटवर्क आईसी का यहाँ पे बैटरी कनेक्टर में सबसे पहले बैटरी कनेक्टर में चेक करते हैं, देखते हैं। यहाँ पे देखो शॉर्टेज नहीं है, ठीक है। नेटवर्क आईसी का यहाँ पे भी सेम टू सेम शॉर्टेज नहीं है। तो ये नहीं जो भी प्रॉब्लम था हम लोगों का वो लाइट कैपेसिटर का वजह से प्रॉब्लम हो रहा था, ठीक है। बैटरी तो बिल्कुल ज़ीरो है, सिर्फ हम लोग चार्जर लगा के चेक करेंगे ये सेट अभी ऑन हो रहा है कि नहीं। और एक बात दोस्तों, ऐसा हालत में ये सेट आपका ऑन भी नहीं होगा, ठीक है। अगर फुल शॉर्ट हो जाता है लाइट डायट तो ये आपका सेट भी ऑन नहीं होगा, बहुत ज़्यादा गर्म होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे देखो ये सेट ऑन हो गया, इसके बैटरी लो है बोल के ऐसा हो रहा है। थोड़ा देर रखेंगे चार्जर में तो चार्ज हो जाएगा। और वीडियो अगर मेरा अच्छा लगे थोड़ा सा भी आप लोगों को तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरा चैनल को।